Hello everyone, welcome to studybysandeeprohilla. Friends, आज की इस वीडियो में एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स देखिए, एजुकेशन डिपार्टमेंट चंडीगढ़ ने नोटिस रिलीज़ किया है, नोटिफिकेशन आउट किया है। तो ये देखिए, 30/6/2023 का नोटिस है, एडवर्टाइजमेंट नंबर एक स्लैश दो हज़ार तेईस। ओनली ऑनलाइन एप्लीकेशन ही एक्सेप्ट किए जाएँगे। तो किस पोस्ट के लिए निकाले गए हैं वो देख लेते हैं। Recruitment notice of the post of junior basic training JBT के लिए टोटल 293 नंबर ऑफ पोस्ट रिलीज की गई हैं चंडीगढ़ के अंदर एजुकेशन डिपार्टमेंट में। परमानेंट बेस की वैकेंसी है। और इसमें अगर आपकी देखिए बात करें एप्लीकेशन कब से स्टार्ट होंगे, तो 20 जुलाई से लेकर online opening date of online application 20 जुलाई, तो 20 जुलाई से इसके लिए अप्लाई किया जाएगा। क्लोजिंग डेट रहेगी 14 अगस्त, लास्ट डेट रहेगी डिपॉजिट की फ़ीस की 17 अगस्त। तो 20 जुलाई से लेकर 14 अगस्त तक जेबीटी चंडीगढ़ के अंदर एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जा सकते हैं, तो किए जाएँगे। क्लास 1 से लेकर फोर्थ, फिफ्थ तक के कैंडिडेट, जो भी स्टूडेंट्स होंगे उनके लिए JBT junior basic training teachers को हायर किया जाएगा। टोटल अगर पोस्ट की बात करें तो इसमें जनरल के लिए 149, ओबीसी के लिए 56, एससी के लिए 59, ईडब्ल्यूएस के लिए 29, टोटल दो सौ तिरानवे, टू नाइन्टी थ्री पोस्ट। और इसके बाद हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो 12 पीडब्ल्यूडी के लिए हैं, 29 ईएसएम की पोस्ट हैं। और उसके बाद अगर बात करें पे स्केल की तो 4200 का ग्रेड पे रखा गया है। उसके बाद अगर क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो ग्रेजुएट और its equivalent from a recognised university, diploma in elementary education D.El.Ed by whatever name known for not that less than 2 years, इनके 2 साल का आपके पास डिप्लोमा होगा एजुकेशन में तो अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएट होना चाहिए। उसके बाद अगर बात करें graduate with less least 50% marks and bachelor of education, यानी कि ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स हों और बीएड आपके पास हो तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद सी टेट का पेपर 1 जो होता है वो यहाँ पर मांगा गया है, सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, तो ये भी आपके पास होना चाहिए तो अप्लाई कर सकते हैं।
तो ये इसके अंदर क्वालिफिकेशन थी। उसके बाद एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 150 रहेंगे, total marks 150, two and half marks, sorry two and half hours का एग्ज़ाम होगा। तो इसमें जनरल अवेयरनेस के लिए 15 क्वेश्चन हैं, रीजनिंग के लिए 15, अर्थमेटिक के लिए 15, टीचिंग एप्टीट्यूड के 15, आईसीटी के लिए 15, और उसके बाद इंग्लिश, पंजाबी और हिंदी लैंग्वेज के लिए टेन टेन क्वेश्चन रहेंगे। मैथमेटिक्स के अलग से 15 क्वेश्चन हैं, जनरल साइंस के लिए 15, उसके बाद सोशल साइंस के लिए 15 क्वेश्चन हैं। तो 150 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा, 150 क्वेश्चन होंगे। उसके बाद difficulty level question will be up to tenth standard, तो टेंथ स्टैंडर्ड का लेवल रहेगा। मिनिमम क्वालिफिकेशन, क्वालिफाइंग मार्क्स की बात करें तो 40% रहेगा। नेगेटिव मार्किंग 0.25 की रखी गई है, इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग भी है। एग्ज़ाम जो पेपर आएगा आपका इंग्लिश और हिंदी बोथ लैंग्वेज में आएगा, बाइलिंगुअल होगा। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करें तो पहले तो आपको रिटन एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा, वो करिए करना है। After written test answer key upload की जाएगी साइट के ऊपर। Scheduled for submission of objection, candidate objection लगा सकता है। Marks obtained by candidate in written test will be uploaded, website पर अपलोड किया जाएगा। उसके बाद in case two or more candidate are having same marks in written test, then candidate having higher marks in diploma elementary या फिर B Ed will rank higher in the merit, तो उसको हाईएस्ट मार्क दिया जाएगा। मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी basic of marks in written test, तो रिटन टेस्ट में जो भी मार्क्स आएंगे उसके हिसाब से मेरिट प्रिपेयर की जाएगी। Candidate will be called for scrutiny of original document, उसके बाद डॉक्यूमेंट के लिए बुलाया जाएगा। उसके बाद candidate to be called for scrutiny of original document will be 1.5 times the number of total post, इनके 1.5 टाइम्स कैंडिडेट को बुलाया जाएगा स्क्रूटनी के लिए। उसके बाद merit list of selection will be release after checking of eligibility conditions and ICT skill training certificate. तो आईसीटी का सर्टिफिकेट जिसके पास होगा उसके बाद ही इसकी मेरिट जो सिलेक्शन है कैंडिडेट का वो डिक्लेयर किया जाएगा। एज लिमिट की बात करें तो 21 से 37 रखी गई है। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर जनरल कैंडिडेट के लिए नॉन रिफंडेबल रहेगी वन थाउजेंड रुपीज़।
In case of S C अगर एस सी की बात करें तो फाइव हंड्रेड फ़ीस रखी गई है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है। यहाँ पर लास्ट डेट दी गई है चौदह अगस्त, बीस जुलाई से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। ये आज का नोटिस है चंडीगढ़ के एजुकेशन डिपार्टमेंट से। तो फ्रेंड्स, I hope आप सबको वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।